हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? होप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं LT CONTROL TRANSFORMER की NAMEPLATE के बारे में। तो हमने जैसे पिछली वीडियो में एल टी सी टी यानी कि लो टेंशन करंट ट्रांसफार्मर्स की NAMEPLATE के बारे में बात की थी। तो आज हम जानेंगे कि LT CONTROL TRANSFORMERS में NAMEPLATE में क्या-क्या होता है और उसका क्या-क्या मतलब होता है। तो गाइज मैंने दो कंपनियों के स्टिकर लिए हैं, तो हम उसके बारे में आज जानेंगे जो उसमें डिटेल दी हुई है उसका क्या मतलब होता है। तो आइए गाइस हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
तो ये हमारा एक CONTROLTRANSFORMER का स्टिकर है। तो अब हम इसके बारे में जानेंगे कि इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है और इसका क्या-क्या मतलब होता है। तो इसमें लिखा हुआ है टाइप। तो टाइप हमारे इसमें ये मेंशन कर रहे हैं कि हमारा जो CONTROLTRANSFORMER है वो रेजिन कास्ट है या फिर हमारा टेप बाउंड टाइप है। तो जैसा स्टिकर में लिखा हुआ है कि ये रेजिन कास्ट है, तो आप रेजिन इसमें किसी भी तरीके का ले सकते हैं, पॉलिस्टर रेजिन भी ले सकते हैं आप, और इसमें आप पीयू मतलब पॉलीयूरेथेन टाइप का रेजिन आप यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा इंसुलेशन क्लास। तो हमारा इसमें CONTROLTRANSFORMER में इंसुलेशन क्लास ई दी हुई है। तो वो आप तो जैसा वेंडर ने आपसे मांगा होगा क्लास इंसुलेशन बी या क्लास इंसुलेशन ई या क्लास इंसुलेशन एफ, कस्टमर ने मांगा है इनसे ई क्लास का, तो इन्होंने ई क्लास का CONTROLTRANSFORMER दिया है। तो नेक्स्ट है हमारा प्राइमरी वोल्टेज। तो प्राइमरी वोल्टेज इसमें 415 वोल्ट की है, तो इसमें हमें क्या है कि इनपुट में 415 वोल्टेज हमें देना है। और नेक्स्ट है गाइस इसमें सेकेंडरी वोल्टेज। तो सेकेंडरी वोल्टेज है हमारा वो है 230 वोल्ट का। अकॉर्डिंग टू कस्टमर के हिसाब से ये मांगा गया है प्राइमरी 415 की और सेकेंडरी हमारी 230 वोल्ट की। तो नेक्स्ट है हमारा कैपेसिटी। जैसे इसमें लिखा हुआ है 3000 वी ए, तो इसका मतलब हो गया 3 K V A, depend on application है कि आपको 3 के वी ए का चाहिए या 5 के वी ए का ट्रांसफार्मर चाहिए। तो इसमें लिखा हुआ है 3 के वी ए का, तो ये 3 के वी ए का आपका CONTROLTRANSFORMER है। तो नेक्स्ट है इसमें हमारा एस टी आर, तो इसमें हो गया शॉर्ट टाइम करंट रेटिंग। तो इसमें जैसे लिखा हुआ है 3 K V at point seven power factor, तो हमारा ये शॉर्ट टाइम करंट रेटिंग है। तो नेक्स्ट है हमारा सिंगल फेस, मतलब फेस लिखा हुआ है इसमें कि हमारा ट्रांसफार्मर सिंगल फेस है या फिर वो थ्री फेस है। तो इसमें लिखा हुआ है सिंगल फेस, तो आपका ये सिंगल फेस है और इसमें आप फेस टू फेस 415 वोल्ट अप्लाई करेंगे प्राइमरी साइड में। उसके बाद इसमें लिखा हुआ है इंडियन I S, मतलब इंडियन स्टैंडर्ड। तो जैसे इसमें लिखा हुआ है 120 21 और स्लैश आई ई सी छः सौ अट्ठारह उनहत्तर। तो हमारा जो 120 21 है ये हमारा CONTROLTRANSFORMERS के लिए होता है और छः सौ अट्ठारह उनहत्तर आई ई सी ये हमारा पोटेंशियल ट्रांसफार्मर्स के लिए होता है। बट इन्होंने लिख दिया है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आप अपने हिसाब से लिख भी सकते हैं, बट आपका CONTROLTRANSFORMER है तो आपको 120 21 लिखना होगा। तो इनकी आपस में डील है कस्टमर एंड वेंडर के बीच में। तो नेक्स्ट है हमारा एच एस वी, मतलब highest system voltage slash I L का मतलब हो गया इंसुलेशन लेवल। तो जैसे इसमें एच एस वी लिखा हुआ है पॉइंट सेवन टू के वी, तो पॉइंट सेवन टू के वी का मतलब हो गया 720 वोल्टेज एल टी के लिए। उसके बाद लिखा हुआ है स्लैश तीन के we for one minute. तो इसमें ये बता रहा है कि प्राइमरी टू सेकेंडरी तीन के वी का इंसुलेशन है हमारा, और दूसरा प्राइमरी सेकेंडरी टू अर्थ हमारा तीन के वी का इंसुलेशन है within according to I S one minute के लिए। तो ये हमारा हो गया H S V N I L. Next है हमारा serial number S E P L slash पचास स्लैश आई छः सौ सात। तो इन्होंने जो सीरियल नंबर लिखा हुआ है वो अपनी कंपनी के हिसाब से लिखा हुआ है। और इन्होंने एक अच्छी बात यह है कि अपना मेंशन किया हुआ है कौन से सन में बना है और कौन से मंथ में बना है, तो ये आप लिख सकते हैं। ये हो गया हमारा एक CONTROLTRANSFORMER का एक कंपनी का स्टिकर। नेक्स्ट हमारा है दूसरा कंपनी का स्टिकर। तो ये नेक्स्ट कंपनी का हमारा स्टिकर है। और तो आइए हम देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। जैसे आई एस इसमें लिखा हुआ है इकतीस छप्पन उन्नीस सौ बानवे, ये आई एस लिखा हुआ है। नेक्स्ट है हमारा H S V I L. तो इन्होंने एच एस वी जो लिखा हुआ है पॉइंट सिक्स सिक्स स्लैश तीन के वी, तो ये हो गया हमारा एल टी के लिए 660 वोल्ट, और जो तीन के वी है वो हमारा प्राइमरी टू सेकेंडरी और सेकेंडरी टू अर्थ उसके लिए लिखा हुआ है ये। इनका जो इंसुलेशन है वो क्लास ई है, जैसा मैंने पीछे समझाया था अभी। और इन्होंने फ्रिक्वेंसी लिखी हुई है, बट उस वाले स्टिकर में इन्होंने फ्रिक्वेंसी को मेंशन नहीं किया हुआ था, बट इनमें इन्होंने इसमें फ्रिक्वेंसी लिखी हुई है पचास हर्ट्स। तो नेक्स्ट है हमारा प्राइमरी वोल्टेज। तो इसमें प्राइमरी वोल्टेज में आप जैसे देख रहे हैं कि 405, 415, 425, तो इसका मतलब इन्होंने टैपिंग दी हुई है प्राइमरी साइड में ढाई परसेंट एंड पाँच परसेंट की, बट उस वाले स्टिकर में उन्होंने मेंशन नहीं किया था क्योंकि वो टैपिंग टाइप का CONTROLTRANSFORMER था नहीं। तो नेक्स्ट है इसमें हमारा सेकेंडरी वोल्टेज जो हमारा 110 वोल्ट के लिए है, और इसमें क्या है कि कैपेसिटी जो लिखी हुई है वो पचास वी है। नेक्स्ट है इसमें क्लास भी मेंशन की हुई है क्लास वन। तो हमारे जो ये पचास वी या सौ वी ए के होते हैं उसमें क्लास मेंशन होती है, और उसमें जो आई एस है वो लिखा जाता है इकतीस छप्पन उन्नीस सौ बानवे। होते ये भी CONTROLTRANSFORMER ही हैं, बट ये क्या है छोटी रेटिंग के लिए होते हैं, मतलब इसकी जो कैपेसिटी है वो पचास सौ तीस पचास इस टाइप की रहती है। जो हमने अभी पीछे स्टिकर देखा था जिसमें हमारी क्लास भी मेंशन नहीं थी, आ, उसकी जो कैपेसिटी है पाँच के वी है तीन के वी है उस टाइप की है। तो इसमें क्लास इन्होंने लिखी हुई है वन। नेक्स्ट है हमारा सीरियल नंबर। तो सीरियल नंबर इन्होंने कंपनी के हिसाब से लिखा हुआ है, और इन्होंने नेक्स्ट लिखा हुआ है फेस, मतलब ये सिंगल फेस है या थ्री फेस है। तो गाइस ये सिंगल फेस हमारा CONTROLTRANSFORMER है। ये गाइस बहुत छोटा सा ट्रांसफार्मर होता है, पचास वी या सौ वी ए का, ज़्यादा बड़ा नहीं होता, सौ बाई सौ का ही होता है, सौ बाई सौ या सौ बाई अस्सी का उस टाइप का होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है।